Allergic bronchitis allergic bronchitis की वजह से मेंटली और फिज़िकली तकलीफ़ होना, खांसी ज़ुकाम हो जाना, ये सब मेरी लाइफ का रूटीन बन चुका था। जय गुरुदेव, मेरा नाम मिलन बातिया है। मैं सूरत से बिलोंग करता हूँ। मैंने मास्टर्स ऑफ कंप्यूटर साइंस किया है और मेरा जो बिज़नेस है वो IT related है। तकरीबन छः साल पहले मेरे को बहुत ही ज़्यादा खांसी और ज़ुकाम हो चुका था और बचपन से ही मेरा ऐसा था कि आ, मेरा इम्यून सिस्टम बहुत ही लो था। जब भी वेदर चेंजेस होता था तो मेरे को खांसी, ज़ुकाम और फीवर आ जाते थे। और ये तकलीफ़ कब बढ़ गई मेरे को पता ही नहीं लगा कि छः साल पहले मेरे को ये बहुत ही ज़्यादा हो गया। मैंने डॉक्टर को दिखाया, डॉक्टर ने उसका दवाई किया, पर फिर भी कोई उसका इलाज नहीं हो पाया। आ, मेरे को आ, वो ज़ुकाम की और खांसी की तकलीफ कंटिन्यूस रहने लगी। फिर और दो तीन डॉक्टरों को दिखाया, फिर उनसे भी नहीं हुआ तो आ, आ, उसके ऊपर के doctor M B B S M D को भी दिखाया और सभी ने आ, मेरा डायग्नोस किया, रिपोर्ट करवाए और सभी डॉक्टरों को अलग सभी डॉक्टर ने अलग अलग बात बताई कि इस वजह से खांसी है क्या, इस वजह से खांसी है, पर कहीं पर भी मेरे को सेटिस्फेक्शन नहीं मिला और जो बीमारी थी उसका इलाज नहीं मिला। फिर मैंने उससे भी ऊपर स्पेशलिस्ट डॉक्टर को दिखाया। मैं सूरत के सबसे बड़े चेस्ट फिजिशियन जो डॉक्टर है उनको भी दिखाया। तकरीबन छः महीने मैंने उनसे उनके साथ कोर्स किया, दवाइयों का कोर्स किया। फिर उन्होंने डायग्नोसिस ये किया कि मेरे को एलर्जिक ब्रोंकाइटिस नाम की एक बीमारी है जो स्ट्रेस से जुड़ी हुई है और उसकी वजह से मेरा आ, काम में भी मन नहीं लगता था और फिज़िकल लेवल में भी बहुत ही ज़्यादा तकलीफ़ होने लगी थी। छः महीने तक उनके उनके पास से दवाई लेने के बाद भी मेरे को सेटिस्फेक्शन नहीं मिला और उन्होंने मुझे बताया कि अब इसका उनके पास कोई इलाज या दवा नहीं है और उन्होंने मेरे को साइकाट्रिस्ट की सजेशन दिया कि मेरे को साइकाट्रिस्ट के पास जाना पड़ेगा। और मैं मेंटली भी बहुत डिस्टर्ब हो चुका था और मेरा फिज़िकल स्ट्रेंथ भी कम हो गया था। मैं घर पे ही रहता था, कहीं बाहर नहीं जाता था। और उसके बाद मैंने कई आयुर्वेदा करवाए, होम्योपैथी भी करवाई, कई टोटके भी यूज़ करवाए और यहाँ तक कि मैंने अपने कान भी पियरिंग करवाए थे, दोनों कान पियरिंग करवाए थे। पर इतने सारे इलाज और टोटके करने के बावजूद कोई भी सिंगल सॉल्यूशन नहीं मिल रहा था। ये बीमारी मेरे को उसके बाद पाँच साल हो गए तकरीबन पाँच साल तक मेरे को जब पता चला कि ये एलर्जी ब्रोंकाइटिस है, तब से पाँच साल तक आ, मैं बहुत ही परेशान हुआ। मैं मेंटली बहुत डिस्टर्ब हो चुका था और स्ट्रेस भी बहुत सारा बढ़ चुका था मेरा बिजनेस में, काम में।
रेगुलर लाइफ में मेरा मन नहीं लगता था। फिर आ, मेरे दोस्त ने मेरे को हैप्पीनेस कोर्स के बारे में बताया। मैंने आर्ट ऑफ़ लिविंग का हैप्पीनेस कोर्स किया। फिर मेरे जो टीचर थे आर्ट ऑफ़ लिविंग के, उन्होंने मेरे को Shaileshji Rathod के डीएसएन कोर्स के बारे में बताया। मैंने Shaileshji Rathod का मैंने Shaileshji Rathod का डीएसएन कोर्स किया। और डीएसएन कोर्स में मुझे ऐसा लगा कि यही है जो मेरे मेरी बीमारियों का एक मेरी तकलीफ़ को इसका सॉल्यूशन यही ला सकते हो। मैंने उनके साथ बात की, कंसल्ट किया, तो उन्होंने मेरे को योगा लेवल टू कोर्स के बारे में बताया और तुरंत ही मैंने उसका रजिस्ट्रेशन करवा दिया। वासद आश्रम श्री श्री योगा लेवल टू मैंने Shaileshji Rathod के साथ किया और दो दिन में ही मेरे को बहुत ही ज़्यादा फ़र्क मालूम हुआ। आ, मेरा जो बीमारी था वो नाइन्टी प्रतिशत तक वासद में ही ख़त्म हो गया। आ, दो दिन में ही मेरा मेरे को रिज़ल्ट मिल गया। मेरी खांसी तुरंत ही चली गई और आ, मेरे को मेंटली और फिजिकल लेवल पर भी बहुत अच्छा होने लगा। मैंने गुरुजी का दिया हुआ डाइट फॉलो किया और मेरा तभी पाँच किलो वेट भी लॉस हो गया। और उसके बाद मैंने उनके बताए हुए रास्ते पे उनकी डाइट के हिसाब से मैं डाइट शुरू किया। छः महीने बाद मैंने दूसरा लेवल टू कोर्स किया और उसमें भी मेरा फाइव के जी वेट लॉस हुआ। टोटल मेरा दस के जी वेट लॉस हुआ और आज एक साल हो चुका है। मैं आ, उनके बताए हुए डाइट को और रूटीन को फॉलो कर रहा हूँ। मेरे को कोई तकलीफ़ नहीं हो रही है। इतना अच्छा लग रहा है मेंटल और फिजिकल लेवल पर। आ, एक साल हो गया मैंने कोई डॉक्टर से कंसल्ट नहीं किया, कोई दवाई नहीं ली और एक साल एक एक साल में ना ही मेरे को खांसी, बुखार या ज़ुकाम कुछ भी नहीं हुआ। जो मेरे बचपन की तकलीफ़ थी कि मेरा इम्यून सिस्टम लो था वो भी बढ़ गया और मैंने अब तक एक भी दवाई या सिंगल पिल्स एक गोली भी नहीं खाई। आ, मेरे को कोई ज़रूरत ही नहीं पड़ी अब तक। और आ, अभी डाइट में उन्हें उनके हिसाब से मैं रेगुलर फॉलो कर रहा हूँ और कोई भी दवा के बिना सिर्फ इस कोर्स के माध्यम से, इस कोर्स की प्रोसेस के माध्यम से आ, मेरे को इतना अच्छा लगा और इतना अच्छा अभी भी चल रहा है कि आ, आगे भी मैं यही फॉलो करना चाहता हूँ। और मैं आप सबको भी यही बताना चाहता हूँ कि आप श्री Shaileshji Rathod के साथ योगा लेवल टू कोर्स के लिए और आ, अपना मेंटल और फिजिकल लेवल दोनों पे उसको इंक्रीज कीजिए।